Brijbhushan Srivastava, मुझे पता है अजय आलोक तो इस पर कुछ नहीं कहेंगे, मुझे मालूम है, लेकिन फिर भी बृजमोहन श्रीवास्तव, क्या वाकई सीएम बनने की कोई शर्त है क्या बीजेपी के सामने कि अजीत दादा सीएम बनाएंगे, बनेंगे तभी रुकेंगे NDA में?
मानक भाई, मैं दो तीन बातें क्योंकि यहाँ पे चर्चा चली तो स्पष्ट करना जरूरी है।
हाँ।
सबसे पहली बात तो ये कि भारतीय जनता पार्टी ने राष्ट्रवादी congress पार्टी में किसी प्रकार का टूट नहीं किया है। हमारी पार्टी में कोई स्प्लिट नहीं है, हमारी पार्टी में ये इंट्रा पार्टी डेमोक्रेसी है और उसके तहत ये थोड़ा सा मतांतर है, तो पार्टी में किसी प्रकार की टूट नहीं है। एक दूसरा, हम लोग किसी भी शर्त पर NDA का हिस्सा नहीं बने। हमारे सामने एक ही मुद्दा था कि आज इस एक अरब चालीस करोड़ लोगों के मुल्क को एक दमदार और एक मजबूत नेतृत्व की जरूरत है, जो सिर्फ और सिर्फ आदरणीय नरेंद्र मोदी जी दे सकते हैं। इस बात को ध्यान में रख के हम लोगों ने यह तय किया कि हम लोग NDA का साथ देंगे।
हम्म।
और ये भी NDA, ये भी भारतीय जनता पार्टी के नेताओं का बड़प्पन है कि उन्होंने हमारे इस अनुरोध को स्वीकार किया और NDA में हम लोगों को वो स्थान दिया जो उन्होंने बाकी के लोगों को दिया है। ये तो ये बिल्कुल स्पष्ट बात है। तीसरी बात बहुत साफ है कि राष्ट्र नेशनलिस्ट congress पार्टी पूरी शक्ति के साथ NDA के साथ रहेगी। हमारे जो लोग हमारी बातों से सहमत नहीं है, अगर वो सहमत हैं तो उन्हें हमारा साथ देना चाहिए, और अगर असहमत हैं तो जो वो कर रहे हैं वो करते रहे, हमें उस पर कोई आपत्ति नहीं है।
ओके, दो सवाल है मेरे बृजमोहन जी, दो सवाल हैं।
लेकिन हमारी
पहला, मतलब आप ये दावा कर रहे हैं अजीत दादा और अब जो आपका गुट है अजीत गुट, वो NDA से बाहर एनडी INDIA की तरफ नहीं लौट रहा है, ये क्लियर है?
बिल्कुल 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 स्पष्ट है ये,
ओके, और नहीं सीएम, अजीत दादा सीएम नहीं बने तब भी आप NDA में ही रहेंगे?
बिल्कुल बिल्कुल, ये कोई मुद्दा ही नहीं है।
ओके
हम अजीत दादा सीएम बनने के लिए नहीं, इस देश को एक सशक्त नेतृत्व के लिए उसके साथ खड़े हुए हैं हम लोग।
ओके ठीक है, ओके। तो श-, तो बृजमोहन जी एनसीपी के अजीत गुट की तरफ से कह रहे हैं अगर अजीत दादा सीएम नहीं बने तो भी हम NDA में ही रहेंगे, नहीं जा रहे हैं। ओके, और दूसरा, क्या Sharad Pawar NDA में आ रहे हैं क्या, आएंगे?
तो देखिए, ये फैसला आदरणीय Sharad Pawar जी को लेना है, वो बहुत बड़े नेता हैं, ये फैसला उनको करना है। अगर आएंगे तो उनका स्वागत है, और नहीं तो हम लोगों ने तो तय कर लिया है कि हम हर हालत में हम लोग पूरी शक्ति के साथ, जो कि सचमुच राष्ट्रवादी congress पार्टी है, इसका ही फैसला भी हो जाएगा।
अगर नहीं आए Sharad Pawar बृजमोहन जी तो आप सर्वे देख रहे हैं क्या हाल होने वाला है आपका? 20 सीटें मिलेंगी आपको तीनों को मिलकर, 20।
देखिए मानक भाई, मानक भाई, मैं सर्वे का स्वागत करता हूं। हर आदमी का अपना अपना तरीका है सर्वे करने का। हम लोगों ने भी अपने सर्वे किए और हम लोग भी जनता के सीधे संपर्क में हैं। मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं कि किसी भी हालत में INDIA है, वहां पे तीन या चार सीटें जीत जाए तो बहुत बड़ी बात होगी।
ओके, मतलब इशारों इशारों में आप ये कह रहे हैं कि Sharad Pawar एमवीए को, INDIA गठबंधन को सिर्फ 3-4 सीटें जितवा पाएंगे, यानी कि शरद पवार की, यानी कि Sharad Pawar की राजनीति अब यही रह गई है।
निश्चित रूप से इशारे में ना ये
उनकी राजनीतिक हैसियत अब यही है कि वो तीन चार सीटें जितवा सकते हैं।
मैं ये नहीं कह रहा किसकी राजनीति, मानक भाई किसकी राजनीति क्या है, मैं इस पे नहीं जा रहा हूं। मैं ये कह रहा हूं कि
अरे आप आप जा रहे हैं, आपने कह दिया अभी अभी, आपने कह दिया, आपने कहा तीन चार सीटें आएंगी।
इंटरप्रिटेशन, मानक भाई, मानक भाई आप इंटरप्रिटेट कर रहे हैं, मैं तो खाली ये कहना चाहता हूं कि हम लोगों का गठबंधन महाराष्ट्र में इस, इस ढंग, इस ढंग से उसकी लोकप्रियता बढ़ी है कि हम लोग कम से कम वहां पे 45 से 40 सीटें जीतने की शक्ति रखते हैं
ठीक है, अगर Sharad Pawar नहीं आए NDA में, अगर Sharad Pawar NDA में नहीं आए तब भी आप जीतेंगे तैंतालीस चवालीस।
निश्चित रूप से, क्योंकि ये जो NDA, सुनिए, NDA का जो नेतृत्व है वो आदरणीय नरेंद्र मोदी जी कर रहे हैं, उनके नेतृत्व की मैं बात कर रहा हूं।
ओके, मतलब आप कह रहे हैं मोदी जी के सामने Sharad Pawar तीन चार सीटें भी नहीं जित पा, जितवा पाएंगे एमवीए को।
मैं आपसे कह रहा हूं, हिंदुस्तान में कोई नेता आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के टक्कर में है ही नहीं।
Sharad Pawar भी नहीं है,
बात कर रहे हैं,
Sharad Pawar भी नहीं है।
मैं तो कह रहा हूं, मुझे बताइए ना, मैं तो देश की बात कर रहा हूं।
ओके, अजय आलोक कुछ कहना चाह रहे हैं, उसके बाद आगे जा रहा हूं। बोलिए अजय आलोक, क्या कह रहे हैं?
आप Sharad Pawar को बहुत नीचे अंडरएस्टिमेट अंडरएस्टिमेट कर रहे हैं। Sharad Pawar चीज क्या है, यहां महाराष्ट्र की राजनीति को डायरेक्टली जानने वाले तीन तीन लोग बैठे हुए हैं। अब आप ये जरा सोचिए कि शिवसेना ऐसी टूट गई क्या? ये मैं मान सकता हूं कि उद्धव ठाकरे को खबर नहीं होगी, लेकिन पवार साहब को खबर नहीं होगी ये संभव है? और शिवसेना वाले भी जानते हैं कि पवार साहब कितना प्यार करते हैं शिवसेना को। तो घमंडिया का यही हाल है, हर एंगल को एक्सप्लोर कीजिए। अब मुझे लगता है कि आचार्य जी मेरे इस बात से बिल्कुल सहमत होंगे।
अरे तो अजय आलोक, जो जो आपके महाराष्ट्र के बीजेपी अध्यक्ष कह रहे हैं वो रिपीट कर दीजिए।
तो महाराष्ट्र में क्या क्या चलेगा आगे देखिए, जरा उद्धव ठाकरे से पूछिए, जरा संजय राउत के सुर देखिए Sharad Pawar के बारे में।
सुनिए, रिपीट कर दीजिए जो बावनकुले कह रहे हैं, कह दीजिए कि Sharad Pawar NDA में आने वाले हैं।
मैं वही तो कह रहा हूं कि संजय राउत साहब के, आप ये देख लीजिए ना कि संजय राउत के सुर कैसे हैं Sharad Pawar को लेकर, कह रहे हैं कि गुरिल्ला वॉर कर रहे हैं। किससे गुरिल्ला कर रहे हैं भाई? हमसे तो खुले लड़ाई लड़ रहे हैं Sharad Pawar, तो गुरिल्ला वॉर किसके साथ हो रहा है जरा सोचिए जरा। राजनीति अगर देखते हैं तो जो दिखता है वही राजनीति नहीं होती है। क्या सोच रहे हैं Sharad Pawar? गुरिल्ला वॉर मतलब छिप के वॉर।